जारग्राम में जारग्राम, नयाग्राम, गोपी वलबपूर, कोश्यारी और बिनपूर, विधान सबाक्षेत्र के प्रचार के लिए आने वाला था। दुर्भाग्य से मेरा हेलिकोप्टर क्षति ग्रस्त हुआ है और मैं आप लोगों के दर्शन करने के लिए उपस्ति नहीं हो पाता हूँ। मेरे साथ भारतिय जन्ता पार्टी, बंगाल के अध्यक्स, स्री दिलिप गोज जी और हमारे प्रभारी कईलास विजयवर्गय जी भी उपस्ति थे। मैं सबसे पहले तो इतनी कड़ी धूप में, इतनी बड़ी संख्या में आप लोग यहां आये हैं और मैं आ नहीं पाया, इसके लिए आपकी क्षमा प्राथना करता हूँ। और मैं आपको वादा करता हूँ कि चुनाव समाब्थ होने के पहले, चुनाव का पचार समाब्थ होने के पहले आपके दर्सन करने के लिए मैं वहाँ पर जरूर आऊंगा। भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बंगाल में बनने के बाद पंडित रगुनात मुर्मू ट्राइबल इनिवर्सिटी हम जार गराम के अंदर बनाएंगे जो ट्राइबल बच्चों को उचित अवसर देगी और उनके जीवन को आगे बढ़ाने का काम करेगी। स्टेंड अप इंडिया की जो योदना मोदी जी लाए हैं बनने वाली बंगाल सरकार स्टेंड अप योदना के लिए भी सो करोड रुपिया लगाकर लाकों आदिवास्यों को आत्मनिर्भर बनने का मौका देगी। हम 50 परसंट, 50 परतिसत, फाइनन्सेल असिस्टंट अर्थीक सहायता वो श्टूडन को लेंगे जो 70 परतिसत से मार्क लेकर आदिवासी समाज के, सत्तर परतिसत से ज्यादा मार्क लेकर आते हैं, उनको आगे की पड़ाई के लिए, बारवी कक्सा से आगे की पड़ाई के लिए हम आगे करेंगे।